इस सबसे important बात कि अब हमारे पास cover आगया है in सब Glock का तो आप यह Glock का cover खरी सकते हैं this is imported बहुत ही सांदार है ना इस्ट्रैप है ना कोई फीता है ना कोई मैगनेट है आपने डाला यह लोग हो गया press कि आप बहर निकाल लिया और यह कोई भी ग्लॉक आपके पास हो ग्लॉक 17 जब तक आपके अस मॉडल है आप इसे ले सकते हैं वेरी यूनीक क्या बात है लुक अट दिस कितना सांदार है आपके बेल्ट में लगता है ना कोई मैं ना कुछ बहुत सुफ्ट डालिए इस लॉक ग्लॉक 17 का वेरी नाइस और इट राइट नाओ विडियो फैर सॉफ्ट गंडिया एर सॉफ्ट गंडिया के नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है बहुत से लोग पूछ थे कि लॉक का कॉंसों मॉडल अच्छा है और क्या है गाइस देखो ग्लॉक जो है सबसे अच्छा है और मॉडल से कुछ लेना देना नहीं है बजट का अपना देख लीजिए बजट से थोड़ों बहुत है और यह आखरी दिन है कि यह डिस्काउंट प्राइज में मिल रहा है क्यों मिल रहा है और इस समसिंग डिफेंट हम इसको सस्ते में इसलिए दे रहे हैं जस्तु प्रमोट कभी कभी कुछ इस डिसकाउंट में ओफर करना चाहिए तो इस एड़ डिसकाउंटेड लेवल यह वाला मोड़ा पास बहुत कम पड़ा हुआ है इस यह प्लानिंग तो बाते करूं चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए बैल आइकन को हिट कर दीजिए चलिए मैं आपको दिखाता हूं यह है Glock 17 और इसका जनरेशन अपने को दिखना पड़ेगा इस जनरेशन 4 जो है सबसे पहले मने 5 लाया था वेपसाइट पे जनरेशन 4 है Glock देखिए बलकुल असली Glock के तरह लग रहे है color texture सब कुछ Glock के तरह है this is very nice replica of a Glock इसका मैं आपको features दिखा जेता हूं इसके अंदर अगर हमें मिल जाए तो जो basic है वो तो ही है I wanted to look at fps अगर हमारे पास fps है तो इसका जो है fps आप देख सकते हो इस सब्सक्राइब अब तो 130 मीटर पर सेकंड और co2 है 0.177 बाकी सब चीजह मैंने इसके बार में पह देखते हैं इसका मैनोल आप हमारे पास देख लीजिए इसके अंदर हम इसको कंपर करेंगे अब 200 मीटर पर सेकंड तो इसका fps जो है generation 5 का थोड़ा सा कम है इसका बहुत जादा है अगर आप कंपर करें तो वेट वगरा सब अल्मोस्ट जो है थोड़ा यह वाला थोड़ा क है जनरेशन फाइफ का जो वेट कम इसका थोड़ा जादा है बाकी साइज वाइस और मुस्ट सेम है आप देखिए लुक आप देख सकते हैं ऑवेसली जनरेशन फोर काफी ज्यादा रिलिस्टिक लगता काफी अच्छा है दोनों बिलकुल अगर ध्यान से देखेंगे तो को डिफरेंस मालूम पड़ेगा यह कट है इसमें यह थोड़ा अलग है और साइज में घुमाएंगे तो कर डिफरेंस हैं और इसका मैगजीन आप देखेंगे तो बिलकुल यह पीछे आता है और आगे चले आता है वरी स्मूध है इसका थोड़ा सा जो है कि डिफरेंट है इसका मैगजीन ऐसा है आप देख सकते हूं कि इसका मैगजीन वरी स्मूध वरी कूल ऐसे मैगजीन मुझे काफी ज्यादा पसंद होते हैं अपनी अपनी चॉइस है यह वाला जो है इस जनरेशन 3 और इसके साथ पूरा बोक्स भी आता है यह यूनिक सा बॉक्स है ग्लॉक का आप देख सकते गलॉक का डिजाइन बना हुए इसके उपर और यह है इसका मैनुवल यह काफी ज्यादा मेरे खाल से इन सबसे भारी है एक बार रिकनफर्म कर लेते हैं क्योंकि अभी तो मैं सिर्फ अंदाजे भी बोल रहा हूं दस्ट वाट्च सवनेंट फाइव यह ईससे जो जादा है मैं मेरा नासा यह इसका तो चुने में आपको लगता है कि तोड़ा से में आप अश्यादा च्चा अथा है को इसके अंदर प्रफ्शी जो बात है इसका मैगजिन टेफरेंट आप देख सकते हो इसका मैगजीन अलग है इसका चार रहल साइब के बास आते हैं इसमें बीबी टों डाल सकते हैं इन दोनों में जो है सिर्फ डीवी डलता है तो यह इक स्बैक्राइँ है यह यह इसका है किसके अंदर कुलन से नहीं है तो काफी अच्छी है और इसको अमने लॉक कर रखा है इसका लॉक जो है खटा देते हैं तो आप देख सकते हो तो इस इड़ गाइस यह तीनों आपने देख लिया है आपको आप समझ में आ गया होगा अगर आप मुझसे पूछे मेरा आप यह अपते हैं कि अच्छे करिए आपको को कोई इसउ नहीं है अगर disclग आप विरुवर दुलिए अदिशेफ से NICK अगर आपको credit card से payment करना है तो आप उस mail का reply करें कि आपको credit card से payment करना है आपको link दे दिया जाएगा उस पे प्लिक करके payment कर सकते हैं आप उसको EMI में भी करवड़ करा सकते हैं अगर by chance आप website पर order 9 कर सकते हैं नहीं हो पा रहा है तो प्लीज हमारे screen पर दिवे नंबर पर call करि दिए info at the rate of airsoftgun india.com या airsoftgun india at the rate of gmail.com पर मैं आपके आपके orders का मैं वेट होगा चैनल को सब्सक्राइब कर लिए बैल आइकन को हिट कर लिए मैं आप से मिलूंगा अगले वीडियो में तिल दन गाइस हैफ़वन